महाकवि भूषण का ये अगला पद। सौंदे के आधार किस मिस जिनको आ, जिसको आहार चार अंक लख मुख चंद के समानी है, ऐसे हरि नारी शिव राजबीर तेरे त्रास पायल पायन के छाले परे काय कुमलानी है। ग्रीष्म की तपती की बिपति न कान सुनी कंज की कली से बिनु पानी मुर जानी है। तोरी के छरो छरा सो अक्षरा सिंह निचोरी कहे तुमने कहे ते कंत मुक्ता में पानी है। प्रस्तुत पद्यांश में कवि भूषण ने वीर रस का चित्रण किया है। इसमें शिवाजी के शौर्य तथा उससे भयभीत शत्रु पक्ष का चित्रण इस पद में कवि भूषण ने किया है। कवि भूषण कहते हैं कि हे वीर शिरोमणि शिवाजी, जो शत्रु नारियाँ पहले सुगंध युक्त पदार्थों का सेवन तथा किशमिश आदि मेवों का आहार करती थी, जिनकी कमर सुंदरता के कारण पतली तथा मुख चंद्रमा के समान सुंदर था, ऐसी शत्रु नारियाँ अब तुम्हारे भय से भागती रहती हैं। इस कारण उनके पैरों में छाले पड़ गए हैं और उनके सुंदर शरीर मुरझा गए हैं। वे ग्रीष्म काल की तपती हुई दोपहरी की भी चिंता नहीं करती हैं, अर्थात गर्मी के ताप को भी मजबूरी में सहती रहती हैं तथा कमल कली की तरह बिना पानी के ही मुरझाए रहती हैं, अर्थात प्यासी फिरती रहती हैं। वे आपसी भेदभाव को त्याग कर अप्सराओं के समान इस तरह निवेदन करती हैं कि तुम कहते थे कि पति की मुक्ति में अथवा पति रूपी मोती में ही आव या इज्जत है। भाव ये है कि वे तुमसे अपने अपने पति की मुक्ति के लिए प्रार्थना करती हैं। प्रस्तुत पद में जो शत्रु नारियाँ पहले सुख वैभवमय जीवन तथा बाद में विपिन दशा से ग्रस्त रहना, इस तरह शत्रु पक्ष की नारियों का जीवन शिवाजी के पराक्रम के कारण चिंतनीय दर्शाया गया है। पक्ष एवं विपक्ष में वीर तथा भयानक रूप की योजना प्रशस्य है। प्रस्तुत पद्यांश में अनुप्रास, श्लेष, उपमा और पर्यायोक्ति अलंकार का प्रयोग हुआ है। अगला पद। आपस की फूट ही ते सारे हिंदुवान टूटे टूटे कुल रावण अनीति अति करते पैठ गो पाताल बलि वज्र धरे ईर्ष्या ते टूट्यो हिरणाक्ष अभिमान चित धरते टूटो शिशुपाल वासुदेव जुसु बैर करी टूट्यो है महेश देते अधम विचरते राम कर छुवंते टूटे जो महेश चाप टूटी पातशाही शिवराज संग लड़ते। प्रस्तुत पद्यांश कवि भूषण द्वारा रचित है। इसमें भूषण ने राष्ट्रीय भावना का परिचय देते हुए बतलाया है, यदि अन्य हिंदू राजा भी शिवाजी का साथ देते तो उस समय भारत को मुगलों के अत्याचार से बचाया जा सकता था। इस ऐतिहासिक सत्य की ओर संकेत करते हुए कवि भूषण कहते हैं, कि आपस में फूट होने से ही भारत के सारे हिंदू राजा मुगलों द्वारा दबाए जाते रहे और उनके राज्य नष्ट होते गए। वस्तुतः हिंदू राजाओं ने ये गलत कार्य किया। जैसे बहुत अनीति करने से शक्तिशाली रावण का कुल भी नष्ट हो गया था, वैसे ही हिंद, हिंदू राजाओं की अनीति से ये देश अपने गौरव, अपनी संस्कृति और सभ्यता से नष्ट होने लगा। देवराज इंद्र से ईर्ष्या रखने पर दैत्यराज बलि को भी पाताल में जाना पड़ा और अभिमान करने से हिरण्यकश्यप का भी विनाश हुआ। इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण से वैर करने के कारण राजा शिशुपाल का भी विनाश हुआ और बुरे आचरण करने से महिषासुर नामक दैत्य का भी विनाश हुआ। कवि का भाव यह है कि आपसी फूट, ईर्ष्या, झूठा अभिमान, गलत आचरण और आपस में बैर रखने से बुरा ही होता है। इन्हीं दोषों के कारण भारत के हिंदू राजा मुगल साम्राज्य के द्वारा नष्ट किए जाते रहे। कवि भूषण कहते हैं कि जिस प्रकार शिवजी का धनुष भगवान राम के हाथ का स्पर्श पाते ही टूट गया था, उसी प्रकार शिवाजी के साथ लड़ाई करने से औरंगज़ेब की बादशाही टूटने लगी। अर्थात शिवाजी ने हिंदू जनता को संरक्षण प्रदान कर मुगल साम्राज्य के बढ़ते प्रभाव को कम किया। कवि ने इस पद में शिवाजी की तुलना भगवान राम से की है और संकेत रूप में बतलाया है कि शिवाजी का विरोध करने से मुगल साम्राज्य का प्रभाव एकदम कम हो गया है। कवि ने इस ऐतिहासिक सत्य को बड़ी व्यथा से के साथ उबारा है कि उस समय अधिकतर हिंदू राजा आपस में लड़ा करते थे और मुगल बादशाह फूट डालो की नीति का सहारा लेकर अन्य राज्यों को अपने अधीन करता जा रहा था। उन देशी राजाओं में झूठा अभिमान और बैर विरोध रहने से भारत की राष्ट्रीय एकता, संस्कृति और सभ्यता को बहुत हानि उठानी पड़ी। अंतिम दो पंक्तियों में शिवाजी के प्रति पूज्य भाव की अभिव्यक्ति हुई है। अवतरण में पौराणिक आख्यानों की ओर भी संकेत किया गया है। प्रस्तुत पद में अनुप्रास, पुनरुक्ति प्रकाश, दृष्टांत और उपमा अलंकारों का प्रयोग हुआ है। अगला पद। भुज भुज गैस की बे सिंगनी भुजंगनी से खोदी खोदी खाती दी है दारुण दलन के बख्तर पाखरनी बीच दसी जाति मीन पैरी पार जाति पर वाजो जलन के रैया राव चंपति के छत्रसाल महाराज। भूषण सके करी बखान को बलन के पक्षी पर छीने ऐसे पैरे परे पर छिन पर छीने वीर तेरी बर छीने बर छीने हैं खलन के। प्रस्तुत अवतरण कवि भूषण द्वारा रचित छत्रसाल प्रताप से अवतरित है।
इसमें महाराज छत्रसाल के पराक्रम की प्रशंसा की गई है। कवि भूषण कहते हैं कि रैया राव चंपति राय के सपुत्र महाराज छत्रसाल, आपकी बर्छी तो भुजा रूपी सर्पराज की संगनी सर्पिणी के समान है। वह बर्छी रूपी भयानक सर्पिणी शत्रुओं के शवों को गहराई तक खोद खोद कर खाती है, डसती है। वह शत्रुओं के कवच और लोहे की पाखरियों में इस प्रकार धंस जाती है जैसे मछली जल की प्रबल धारा को चीरकर पार चली जाती है। भाव यह है कि आपकी बर्छी सर्पिणी की तरह विषाक्त और मछली की तरह की गति की तरह तीव्र है और उसके प्रहार से शत्रुओं का एकदम विनाश हो जाता है। भूषण कवि कहते हैं कि हे महाराज, आपके बल का वर्णन कौन कर सकता है? आपकी बर्छी ने दुष्ट शत्रुओं के बल को ऐसा क्षीण कर दिया है कि उनकी सेनाओं के वीर परकटे पक्षी की तरह अशक्त होकर धरती पर पड़े हुए हैं। इस प्रकार आपकी बर्छी ने दुष्ट शत्रुओं के बड़े बड़े वीरों को मौत के घाट उतार दिया है। इसमें वीरगाथा कालीन चारण कवियों की अभिव्यक्ति का स्वर है। कवि भूषण स्वयं वीरता के अवतार थे, इस कारण प्रत्येक छंद में वीर रस के भावों की सशक्त अभिव्यक्ति हुई है। प्रस्तुत पद्यांश में अनुप्रास और यमक अलंकारों का चमत्कार चित्रित हुआ है। भुजा को सर्पराज और बर्छी को सर्पणी के रूप में बतलाकर वस्तुत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग किया गया है।